Virat Kohli के बारे में पूछा गया Rahul Dravid से कि Virat Kohli टेस्ट मैच से पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्यों नहीं आए। अमूमन होता क्या है, अमूमन जब प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है किसी टेस्ट मैच से पहले तो इंडियन टीम के कप्तान जो हैं वो प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित करते हैं, लेकिन ऐसा कहा जा रहा था कि हो सकता है कि bcci ने कोई रणनीति बनाई हो पूरे विवाद को देखते हुए कि Virat Kohli को प्रेस कॉन्फ्रेंस में ना बुलाया जाए, लेकिन कोच Rahul Dravid जो है उन्होंने साफ किया, उन्होंने कहा कि इंडियन टीम के मीडिया मैनेजर ने उनसे ये कहा है कि विराट का जो सौवां टेस्ट मैच है ना, वो सौवां टेस्ट मैच से पहले जो इंडियन टीम है, जो bcci है, वो तैयारी कर रही है विराट के प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और वो ये चाहती है कि Virat Kohli जो हैं वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में तब आए सीधा अपने हंड्रेड टेस्ट मैच से पहले। तो ये जवाब Rahul Dravid ने दिया, लेकिन नहीं पता कि किस वजह से Rahul Dravid प्रेस कॉन्फ्रेंस में आ रहे हैं, असली वजह क्या है। ऐसा Rahul Dravid ने दावा किया कि bcci की जो मीडिया टीम है वो चाहती है कि हंड्रेड टेस्ट मैच से पहले Virat Kohli को प्रेस कॉन्फ्रेंस में लाया जाए। और Rahul Dravid का मानना था कि Virat Kohli लगातार जो है वो सामने आते ही हैं पब्लिक के, जब वो टॉस में बात करते हैं या पोस्ट मैच प्रेजेंटेशन में बात करते हैं, लेकिन आज भी जो प्री मैच प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें Virat Kohli नहीं आए, लेकिन उनकी जगह Rahul Dravid आए और Rahul Dravid ने एक बड़ा खुलासा किया। बड़ा खुलासा ये किया कि Virat Kohli जो है वो तमाम विवाद के बीच भी जो पिछले बीस दिनों से, जब से इंडियन टीम अफ्रीका में है, लगभग बीस दिन होने को है, सोलह तारीख को इंडियन टीम गई थी, तब से Virat Kohli बहुत अच्छे स्पेस में है। जो भी बाहर की बातें चल रही हैं या फिर यूं कहें कि क्रिकेट के मैदान के बाहर जो विवाद चल रहे हैं ना Virat Kohli के आसपास, उन पर उनका ध्यान नहीं है और वो सिर्फ अपनी क्रिकेट पर और टीम की जीत पर और टीम पर ही फोकस कर रहे हैं, ऐसा इंडियन कोच Rahul Dravid का मानना है।
इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।